गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट 63 विषय गणित कक्षा 10 हमारी डेट 4 दिसंबर के लिए, या नवंबर लिखा हुआ है 4 दिसंबर की आपकी वर्कशीट है। तो हम आज की वर्कशीट में पढ़ेंगे माध्य का अगली विधि कल्पित माध्य विधि। पिछली में हमने एक और विधि की थी, आज हम कल्पित माध्य विधि करेंगे। तो इसमें देखिए, सांख्यिकी में कल्पित माध्य विधि वर्गीकृत आंकड़ों का माध्य ज्ञात करने के लिए प्रयोग होता है। तो मैंने आपको अच्छे से समझाया था पिछली वर्कशीट में वर्गीकरण क्या होता है, वर्गीकरण आंकड़े कौन से होते हैं, ठीक है, जो ऊपरी सीमा होती है, निचली वर्ग सीमा होती है, वो सब क्या होता है। तो अब देखो, जब एक्स आई और एफ आई, एक्स आई क्या था हमारा वर्ग चिन्ह था, क्या होता था, ऊपर और नीचे वाली जो सीमा है उनको प्लस करके हम क्या करते थे, दो से विभाजित करते थे। और एफ आई क्या आपकी बारंबारता, ठीक है। तो एक्स आई एफ आई के मान बड़े होते हैं तो इनके गुणनफल ज्ञात करना जटिल हो जाता है, मुश्किल हो जाता है। मान लो आपके पास जो एक्स आई एफ आई का मान अगर बहुत बड़ा दिया हुआ है तो हम क्या करेंगे, ये कल्पित माध्य विधि है, ये हम अपनाते हैं, ठीक है। तो इस समय अधिक हमें क्या लगता है, ज़्यादा समय भी लगता है, तो इस विधि की गणना को सरल बना देती है। कौन, जो कल्पित माध्य विधि है, ठीक है। जो कैलकुलेशन है आपकी, जो आप गुणनफल है, जो आपका समय है वो भी कम लगता है, इसलिए हम जो हमारी कल्पित कल्पित माध्य विधि है उसका प्रयोग करते हैं। अब देखो इसका सूत्र क्या होता है और किस तरीके से हम निकाल सकते हैं, उसके पद क्या होते हैं वो हम पढ़ेंगे, चरण जो हमने किए थे पिछली वर्कशीट की तरह ही, और उस उदाहरण से उनको सीखेंगे। अब देखो आपके पास दिया हुआ है X one, X two, X three, ये वर्ग अंतराल के मध्य बिंदु हैं, या जिसको हम बोल सकते हैं वर्ग चिन्ह। वर्ग चिन्ह क्या होता है, एक्स आई क्या होता है, जो हमारा ऊपरी वर्ग सीमा है और जो निचली वर्ग सीमा है, अगर हम उनको जोड़ दें और उसको दो से विभाजित कर दें तो क्या निकल जाती है, हमारी वर्ग चिन्ह निकल जाती है, ठीक है। तो अगर हमारे पास वर्ग अंतराल के मध्य बिंदु या वर्ग चिन्ह और F one, F two, F three, ये क्या है, बारंबारता है, ठीक है, ये बारंबारता है। तो कल्पित माध्य विधि सूत्र से हमारा जो सूत्र है वो क्या बनेगा, जो माध्य है एक्स के ऊपर ये जो बार होता है ये क्या होता है, हमारा माध्य का साइन होता है। तो माध्य है वो किसके बराबर है, ए। ए क्या है, कल्पित माध्य, ठीक है। एक हम अपनी तरफ से जो एक्स आई है ना, जो ये एक्स आई है वर्ग चिन्ह, वर्ग चिन्ह में से एक हम क्या कर लेते हैं, अपनी तरफ से कोई कल्पित माध्य चुन लेते हैं, कोई भी हम ले सकते हैं उसमें से, तो वो ए होता है। और क्या करना होता है हमें, जो बारंबारता है और हमारा जो डी आई है, इनका गुणनफल का योग, इन सब, इनका जो गुणनफल है उन गुणनफल निकालने के बाद उन सबको जोड़ देंगे हम, ठीक है। ऊपर और नीचे क्या करेंगे, जो हमारी ये है फ्रीक्वेंसी बारंबारता है जो, इनका जोड़, ठीक है। तो ये हो जाता है हमारा सूत्र। अब ये आपको क्वेश्चन से जैसे कल हमें अच्छे से समझ में आ गया था क्वेश्चन हल करने के बाद, उसी तरीके से आज जब हम इसको प्रश्नों में करेंगे ना तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ये चीज़ें क्या हैं, क्योंकि ऐसे सीधा फॉर्मूला देख के कंफ्यूज हो जाते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब चलो देखो कैसे निकालेंगे, विधि क्या है, काल्पित माध्य विधि से माध्य निकालने के चरण। क्या करना होता है, जो पहला आपका चरण है आपको क्या बनानी पड़ेगी, पांच स्तंभ वाली एक सारणी बनानी पड़ेगी। मतलब आपको एक टेबल बनानी है जिसमें पांच आपकी क्या होने चाहिए, बॉक्स होने चाहिए, एक दो तीन चार, पाँच पाँच हो गई। जो पहला स्तंभ है, पहले स्तंभ में हम रखते हैं वर्ग अंतराल, ठीक है, जो आपको प्रश्न में दिया होता है। दूसरे स्तंभ में हम रखते हैं बारंबारता, ठीक है, ये भी आपको प्रश्न में दी होती है। जो ती, तीसरा स्तंभ है उसमें हम निकालते हैं क्या, एक्स आई, क्या करते हैं, एक्स आई। उसके बाद हमें क्या करना होता है, एक्स आई में से हमें एक काल्पित माध्य चुनना होता है, अपनी तरफ से मानना होता है, ठीक है। उसके बाद जो चौथा है डी आई, उस डी आई में हम क्या निकालते हैं, एक्स आई में से जो काल्पित माध्य है वो उसका अंतर निकालते हैं। और जो आखिरी है ये वाला है, जो आखिरी में हम क्या करते हैं, एफ आई और डी आई का क्या निकालते हैं, गुणनफल निकालते हैं। तो ये सात हमारे चरण थे, ठीक है। आप देखो इसको उदाहरणों से समझते हैं और क्लियर हो जाएगा। तो ये आपका उदाहरण तीन क्या दिया गया है, कल्पित माध्य विधि से निम्नलिखित बंटन का माध्य ज्ञात कीजिए। तो देखो आपको वर्ग दिया हुआ है, ठीक है, वर्ग दिया हुआ है, नीचे बारंबारता दी हुई है। किस चीज़ की, ये आपको मतलब कुछ भी दिया होता है कि भाई दो से आठ साल के बच्चे हैं और ऐसे छः बच्चे हैं, इनके बीच में दो से आठ साल के से छः बच्चे हैं जिनको जो बीमार हैं या जिनको प्राइज़ मिलना है, कुछ भी ले सकते हो आप। तो ये आपको वर्ग अंतराल है, ये आपको एज इट इज़ लिखना होता है, पहला जो आपका डिब्बा होता है, और दूसरे में आपको क्या निकलना होता है, बारंबारता लिखना होता है, ठीक है। ये दो तो हमारे स्टेप पूरे हो गए। तीसरा जो पद है उसमें हम क्या करेंगे, तीसरे चरण में हमें क्या निकालना होता है, एक्स आई निकालना होता है। एक्स आई कैसे निकालते हैं हम, जो हमारा ये है वर्ग है, इसमें जो निम्न और ऊपरी, ठीक है, निम्न है दो, ऊपरी है आठ, इन दोनों का जोड़ बटे में दो, दो और आठ कितने होते हैं, दस, दस बटे दो कितना हो गया, इसको काट दोगे तो आएगा पाँच, तो पाँच है हमारा क्या हो गया, एक्स आई आ गया। उसके बाद है आठ से चौदह, आठ से चौदह आठ और प्लस में चौदह डिवाइडेड बाय दो, आठ और चौदह कितने होते हैं, आठ और चौदह हमारे हो जाते हैं बाईस, तो हम इसको विभाजित करेंगे दो से, काटोगे इसको तो आ जाएगा ग्यारह, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ग्यारह आ गया। इसी तरीके से आपको सारे निकालने हैं। चौदह और जो बीस है ये कितने हो जाएंगे, फिर बीस और छब्बीस को जोड़ के, छब्बीस और बत्तीस को जोड़ के, इन सबको दो से विभाजित करना है। तो यहाँ से आपकी एक्स आई की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। फिर क्या करेंगे हम, जो अगला हमारा चरण था उसमें हमें क्या करना था, जो एक्स आई की वैल्यू है इन सब में से हमें अपनी तरफ से कोई एक कल्पित माध्य चुनना था। तो मैं चुन लेती हूँ सत्रह, ठीक है, सत्रह को चुन लेती हूँ। इसको मैंने लिखा ए, ए क्या होता है हमारा कल्पित माध्य। मैंने सत्रह को ही क्यों चुना, क्योंकि देखो माध्य के आपको नाम से पता चल रहा है कि जिसका मध्य होता है, ठीक है, बीच में जो होता है। तो मैं इसलिए मोस्टली क्या आप ले तो कुछ भी सकते हो, आप तेईस ग्यारह करके भी आप ले सकते हो, लेकिन हम इसमें से माध्य लेने की कोशिश करते हैं कि ऊपर भी दो है नीचे भी दो है, तो बीच वाले को ही हम हमेशा मान के चलते हैं, ठीक है। तो जो आपका जो बीच वाला है पूरी लाइन में, पूरी लाइन में जो बीच वाला आपका मान है उसको आप क्या लेकर चलोगे, अपना काल्पित माध्य लेकर चलोगे। कल्पित माध्य आपका सत्रह है। अब मुझे निकालना है अगले चरण में डी आई। डी आई क्या होता है, जो मेरा एक्स आई है इसमें से मैं क्या घटा दूंगी, अपना कल्पित माध्य, ये जो सत्रह है ये घटाऊंगी। तो मतलब पाँच में से सत्रह घटाऊंगी कितना होता है, पाँच माइनस सत्रह सत्रह में से पाँच गई बारह, किसका साइन लगता है? माइनस जो बड़े का होता है, सत्रह बड़ा है, इस पे आगे माइनस है तो माइनस लगेगा, माइनस बारह, ठीक है। उसके बाद है ग्यारह ग्यारह में से भी सत्रह माइनस करूँगी, क्यों माइनस कर रही हूँ मैं सत्रह? क्योंकि हमें इनमें से ए माइनस करना होता है, कल्पित माध्य माइनस करना होता है। ग्यारह में से सत्रह माइनस होंगे छः, कौन बड़ा है ग्यारह या सत्रह? सत्रह बड़ा है, सत्रह के आगे माइनस है तो माइनस लगा दूँगी, माइनस छः, ठीक है। इस तरीके से निकालने। फिर सत्रह है अगला, तो सत्रह में से सत्रह माइनस करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा। उसके बाद है तेईस, तेईस में से सत्रह घटाओगे तो छः आएगा, उनतीस में से सत्रह घटाओगे बारह आएगा। तो ये मेरा अगला जो डी आई है ये भी हो गया। फिर सबसे लास्ट वाला है, जो लास्ट में हमें निकालना क्या होता है, एफ आई और डी आई का गुणनफल। एफ आई और डी आई का गुणनफल, ये है एफ आई, ये है डी आई, तो ये इसको गुना करो इससे, ठीक है। बारह छः कितना होता है, सेवेंटी टू, बहत्तर होता है, तो यहाँ पे बारह बड़ा है तो साइन किसका आएगा, बारह का आएगा, माइनस सेवेंटी टू। इसमें जो वैसे गुणन में कुछ नहीं, आपको प्लस माइनस देखना होता, गुणन में अगर एक प्लस है एक माइनस है तो माइनस ही आएगा मल्टीप्लाई में, ठीक है। प्लस में होता है कि जो बड़ा होता है आपका उस उसका सिंबल लगता है, उसका साइन लगता है, लेकिन जो मल्टीप्लाई है उसमें प्लस माइनस में माइनस ही आपका लगेगा। तो ठीक है, बारह छक्के कितना होता है मेरा, बहत्तर होता है, सेवेंटी टू हो गया। फिर सिक्स को मुझे छः से गुना करना है तो कितना हो जाएगा, माइनस सिक्स एफ। फिर ज़ीरो को करूँगी बारह से तो ज़ीरो को किसी से भी करेंगे ज़ीरो ही आएगा। फिर ग्यारह छक्के कितना होता है, ये छियासठ है, सिक्सटी सिक्स आएगा। आठ को मैं बारह से करूँगी, बारह अट्ठे कितना होता है, छियानवे होता है, नाइन्टी सिक्स होता है, ठीक है। तो ये मेरी जो तालिका है वो बनकर तैयार हो गई। अब मुझे हल करना है, तो आपको दो चीज़ें सबसे पहले जोड़नी होती है, एफ आई की जो वैल्यू मान है ये जोड़ना होता है और जो बारंबारता का मान है ये जोड़ना होता है। तो चलो इसको जोड़ो, छः और बारह अट्ठारह हो जाते हैं आपके, और अट्ठारह और आठ आपके हो जाएँगे कितने, छब्बीस हो जाएँगे, है ना। उसके बाद उसमें से ग्यारह आप कर दोगे, छब्बीस और ग्यारह कितने हो जाएँगे, सैंतीस हो जाएँगे। तो सैंतीस प्लस में ये आपका जो एफ रह गया ये आपको जोड़ना पड़ेगा, सैंतीस प्लस एफ, ठीक है। उसके बाद इसी तरीके से यहाँ पे, यहाँ पे जोड़ो, यहाँ पे तो सिर्फ माइनस बहत्तर है, माइनस वाले को एक तरफ रख लो। उसके बाद इनको जोड़ो आप छियानवे और छियासठ को। जब छियानवे छियासठ को जोड़ोगे और उसमें से सेवेंटी टू को घटाओगे तो आपका उत्तर आएगा नब्बे, ठीक है। नब्बे आने के बाद ये जो बच गया एफ वाला ये आपको प्लस में करना है। अब इसके आगे ये देखो प्लस और माइनस माइनस होता है, तो ये क्या हो गया, नब्बे माइनस छः एफ हो जाएगा। अब आपके पास निकल गई बारंबारता का योग और जो एफ आई डी आई है इनका योग। अब मेरा जो सूत्र होता है माध्य का वो मैं लगाऊँगी। क्या होता है, जो मेरा कल्पित माध्य है वो, और यहाँ पर मैं क्या विभाजित करती हूँ, इसमें से जो एफ आई डी आई का जोड़ है उसको मैं विभाजित करती हूँ बारंबारता के जोड़ से, एफ आई के जोड़ से, ठीक है। तो मेरा जो ए है, ए कित क्या है, सत्रह माना था मैंने कल्पित, कल्पित माध्य सत्रह माना था, तो ये मैंने यहाँ सत्रह लिखा। और ये माध्य आपको दिया हुआ है प्रश्न में, ये देखो यहाँ पे आपको प्रश्न में दिया गया है, ठीक है। ये अट्ठारह पॉइंट आठ यहाँ आपको दिया गया है, तो यहाँ पे आप लिख दोगे अट्ठारह पॉइंट आठ, ठीक है। ये यहाँ पे बेटा ये लाइन मिसिंग है आपकी, क्योंकि इंग्लिश मीडियम में यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो माध्य है, जो आपका माध्य है वो अट्ठारह पॉइंट आठ है, ठीक है। आपकी वर्कशीट में नहीं लिखा हो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये आपको दिया गया है। अब देखो यहाँ से माध्य है जो ये है अट्ठारह पॉइंट आठ और ए है ये कल्पित माध्य सत्रह। ये क्या है, ये जो ये हो गया मेरा नब्बे माइनस छः एफ हो जाएगा और नीचे जो बारंबारता है सैंतीस प्लस एफ ये नीचे हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करूँगी, ये सत्रह इधर प्लस में है, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस में। अठारह पॉइंट आठ में से सत्रह घटाएंगे तो कितना आएगा, आएगा मेरा एक पॉइंट आठ, एक पॉइंट आठ आ गया। अब जो एक पॉइंट आठ है, अब मैं इसको क्या करूँगी, इसको ऊपर ले गई मैं, ठीक है। सैंतीस प्लस एफ नीचे इधर विभाजित है, उधर जाके गुना हो जाएगा, तो एक पॉइंट आठ के साथ ये गुना हो गया। फिर इधर क्या बचा, इधर तो सिर्फ नब्बे माइनस छः एफ बचा। अब मैं क्या करूँगी, इस एक पॉइंट आठ को एक बार सैंतीस से गुना करूँगी, कितना आएगा मेरा छियासठ पॉइंट छः, और एक बार इसको एफ से गुना करूँगी, मेरा आएगा एक पॉइंट आठ एफ, ठीक है। फिर इधर क्या है, नब्बे माइनस छः एफ है। अब क्या करो, इसको एफ वाले जो नंबर है आपके उसको एक तरफ कर दो और जो ये दूसरे जो बचे हैं इनको एक तरफ कर दो, ठीक है। इधर छः एफ माइनस में है, इधर ले कर आओगे प्लस में हो जाएगा एक पॉइंट आठ एफ और छः एफ मिला के कितने हो गए सात पॉइंट आठ एफ, ठीक है। उसी तरीके से नब्बे है इधर, इधर छियासठ पॉइंट छः को लाओगे तो माइनस में हो जाएगा, नब्बे में से छियासठ पॉइंट छः गए तो आपका बचेगा तेईस पॉइंट चार। तो यहाँ पे जो ये आ गया एफ, ये कितना हो जाएगा तेईस पॉइंट चार में विभाजित क्या हो जाएगा सात पॉइंट आठ, एफ के साथ गुना में है, नीचे आ जाएगा सात पॉइंट आठ, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा तीन, ठीक है। इसको काट के हम क्या लिखेंगे तीन, तो एफ की वैल्यू कितनी आ गई आपकी तीन आ गई एफ का मान। अब देखो ये हो गया उदाहरण एक। अब हम चलते हैं हमारे उदाहरण नंबर दो पे। ये आपका उदाहरण नंबर दो, इसमें आपको दिया हुआ है कि आपको ये सारणी जो दी हुई है, ये सारणी है कि एक कंपनी में अलग-अलग शाखाओं में कि जो विभाग है अलग-अलग, उसमें कितनी महिला कर्मचारी हैं, उनका कितना प्रतिशत है, ठीक है, कितनी महिलाएं, कितनी प्रतिशत महिलाएं हैं। तो उनको देखने को मिला कि एक विभाग में पाँच से पंद्रह प्रतिशत महिलाएं हैं और दो विभागों में पंद्रह से पच्चीस प्रतिशत क्या है महिलाएं, और चार विभागों में पच्चीस से पैंतीस प्रतिशत क्या है महिलाएं हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपको पूरी जो सारणी है ये दी गई है। तो आपको पता है पहले क्या करना होता है, मुझे ये नीचे टेबल बनानी होती है, है ना। तो हल में देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो महिलाओं की प्रतिशत है ये लिखूंगी, फिर मैं उनकी बारंबारता लिखूंगी अलग-अलग विभागों में कितनी कितनी आई है। फिर मुझे क्या करना, अगला काम मेरा है कि मुझे एक्स आई निकालना है। एक्स आई कैसे निकालना है, पाँच प्लस में पंद्रह कितना होता है, पाँच प्लस पंद्रह एक्स आई कैसे निकलता है? इन दोनों को जोड़ देते हैं और दो से विभाजित कर देते हैं। पाँच प्लस पंद्रह होता है बीस बटे दो करेंगे तो कितना आएगा? दस। तो जो मेरा एक्स आया है, एक्स आई आया, वो आया दस। इसी तरीके से आगे पंद्रह प्लस पच्चीस को मैं दो से विभाजित करूंगी। पंद्रह प्लस पच्चीस कितने होते हैं? चालीस। चालीस बटे दो कितना होता है? बीस होता है, ठीक है। तो जो यहाँ पे मेरा क्या आया? बीस आया। इसी तरीके से पच्चीस और पैंतीस कितने होते हैं आपके? साठ होते हैं। साठ बटे बटे दो कितना होता है? तीस होता है, ठीक है। तो ये पूरी एक्स आई की वैल्यू आपको निकाल लेनी है। फिर मुझे क्या करना है अगला काम? एक्स आई में से एक कल्पित माध्य चुनना है कोई भी। तो बीच वाला चुनते हैं हम, है ना, हमेशा बीच वाला चुनते हैं। तो क्या करेंगे, तीन ऊपर है और तीन नीचे है, बीच वाली जो ये मान है इसको हम कल्पित माध्य मान लेते हैं चालीस को। अगले स्टेप में क्या करना है, जो डी आई है, डी आई कैसे निकलता है? एक्स आई में से, एक्स आई में से मैं क्या घटा देती हूँ, ए को माइनस कर देती हूँ, ठीक है। ए क्या है मेरा, जो कल्पित माध्य है। तो एक्स आई है दस, दस में से कल्पित माध्य है चालीस को घटाओ, दस माइनस चालीस, ये देखो दस माइनस चालीस, चालीस में से दस गए तीस होते हैं, लेकिन चालीस बड़ा है तो इसका साइन आ जाएगा माइनस तीस, ठीक है। इसी तरीके से अगला करना है, बीस है आपका ये, बीस में से आप चालीस घटाओ, बीस में से चालीस घटाएंगे तो कितना हुआ, बीस आया, चालीस में से बीस, और साइन किसका लगेगा, जो बड़ा है चालीस का, ठीक है। तो ये आ गया माइनस बीस। इसी तरीके से तीस, तीस में से चालीस घटाएंगे दस, ठीक है, अब माइनस का साइन आएगा क्योंकि माइनस चालीस है। फिर चालीस में से चालीस घटाएंगे कितना आएगा, जीरो आएगा। फिर पचास में से चालीस घटाओगे दस, साठ में से चालीस घटाओगे बीस और सत्तर में से चालीस घटाओगे तो तीस आएगा, ठीक है। तो ये मेरी जो डी आई की वैल्यू है वो निकल आई है। अब मुझे क्या करना है, डी आई है और जो एफ आई है, जो बारंबारता है, उसको डी आई से गुणनफल निकालना है इन दोनों का, ठीक है, गुना करना है। तो फटाफट से गुना करेंगे, एक को तीस से करेंगे तो क्या आएगा तीस, और माइनस का साइन है तो माइनस तीस। फिर दो को करो बीस से, बीस की टेबल में दो, चालीस आ जाएगा, ठीक है। बीस की बीस दूनी कितना होता है चालीस। फिर चार को करो दस से कितना आएगा चालीस, चार गुना में दस चालीस, ठीक है, चार गुना में ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। सारे आपको क्या करने हैं, ऐसे विभाजित कर देने हैं, ठीक है। ऐसे ये सारे क्या करने हैं, विभाजित, सॉरी विभाजित बोल रही हूँ, गुना कर देने हैं, ठीक है, गुणनफल इनका निकाल देना है। अब देखो, अब मेरी जो पूरी सारणी है ये तैयार हो गई है। अब मुझे सूत्र से, सूत्र की मदद से माध्य निकालना है। तो पहले मुझे इनको जोड़ना होता है, एफ आई और डी आई को जोड़ूंगी मैं तो मेरा उत्तर आएगा तीन सौ साठ। कैसे जोड़ोगे, देखो पहले माइनस वाले है ना जो ये, इनको लिख लो। ये होता है माइनस चालीस और माइनस चालीस, देखो चालीस और चालीस कितना होता है अस्सी, अस्सी और तीस होता है एक सौ दस। सबके आगे माइनस था तो कितना हो गया माइनस एक सौ दस, इनका जो जोड़ है वो हो गया माइनस एक सौ दस। अब आपको क्या करना है, इन तीनों को जोड़ो, इन तीनों को जोड़ के जो आपका उत्तर आएगा इसको जोड़ ले लेते हैं हम। देखो ये आएगा ज़ीरो, दो और आठ कितने होते हैं दस और सात हो गया एक, और यहाँ पे हो गया चार सौ सत्तर। चार सौ सत्तर में से ये चार सौ सत्तर होता है अगर इनको जोड़ोगे, और माइनस वाले एक सौ दस है, माइनस वाले एक सौ दस है, इनको माइनस कर दो तो आपका आंसर कितना आएगा? तीन सौ साठ। तो जो यहाँ पर क्या लिखा है? तीन सौ साठ, ठीक है। तो इनको जोड़ने के बाद अब यहाँ पे आपको क्या जोड़ना है? एफ आई बारंबारता जोड़नी है। तो इनको जोड़ोगे आप, इन सबको जोड़ने के बाद आपका जो योग आएगा वो आएगा पैंतीस। अब इसको सूत्र में रख दो। सूत्र क्या होता है माध्य का? कल्पित योग में जमा कर देते हैं हम एफ आई डी आई का योग और उसको विभाजित कर देते हैं बारंबारता से। तो ए है जो कल्पित माध्य है वो हमारा चालीस, तो मैंने लिखा चालीस। फिर मुझे क्या करना है? तीन सौ साठ को पैंतीस से विभाजित करना है। तो तीन सौ साठ को जब मैं पैंतीस से विभाजित करूंगी तो ये पाँच की जो टेबल है उससे कट जाता है, ठीक है। तो पैंतीस है, इसको काट दो तीन सौ साठ से, डायरेक्ट पैंतीस से सात से, उससे सॉरी पाँच से काटोगे तो पाँच की टेबल में पैंतीस है वो सात पे आता है और तीन सौ साठ सेवेंटी टू पे आएगा, ठीक है। तो अब क्या होगा, बहत्तर बटे सात होता है, पॉइंट में आप डिवाइड करके निकालोगे तो दस पॉइंट अट्ठाईस, टेन पॉइंट टू एट आएगा। तो चालीस प्लस में टेन पॉइंट टू एट कितना होता है, फिफ्टी पॉइंट टू एट के लगभग अप्रोक्सीमेटली। अतः पचास पॉइंट दो आठ महिला कर्मचारियों का माध्य प्रतिशत है, ठीक है। ये हो गया आपका उदाहरण दो। अब हम चलते हैं हमारे प्रश्न उत्तर जो आज हमें स्वयं प्रयास करने हैं। दो आपको प्रश्न दिए गए हैं। तो पहला आपका प्रश्न है, देखो नीचे दी गई जो आप, आपके पास तालिका है इसमें एक इलाके के 25 घरों के भोजन पर दैनिक खर्च, मतलब एक जो घर है उसमें देखा गया आसपास के एरिया में कि डेली का खाने पे कितना खर्चा होता है, ठीक है, रोज़ की रोज़ खाने पे कितना खर्चा होता है, तो उसका आपको क्या निकालना है, कल्पित माध्य विधि द्वारा आपको क्या करना है, इसको भोजन पर दैनिक व्यय का माध्य ज्ञात करना है। देखो सौ से डेढ़ सौ रुपये लगते हैं चार घरों में, मतलब रोजाना आपके खाने पे सौ से डेढ़ सौ रुपये लग जाते हैं। ऐसे घर चार थे। पांच घर ऐसे थे जहाँ पे रोज के खाने के डेढ़ सौ से दो सौ रुपये लग जाते हैं और बारह घर ऐसे थे जहाँ पे दो सौ से ढाई सौ रुपये लग जाते हैं, ठीक है। तो ये आपकी सारणी है, आपको क्या निकालना है, इसका माध्य ज्ञात करना है। तो चलो देखो कैसे निकालेंगे। ये है आपका माध्य ज्ञात करने का, ये सबसे पहले आपको सारणी बनानी है, ठीक है। ये सारणी आप बनाओगे, ये क्या है आपको दैनिक खर्च, ये आपकी क्या है वर्ग अंतराल जो आपको प्रश्न में दी गई है। उसके बाद आपको घरों की संख्या दी गई है, ये क्या है बेटा एफ आई है, यहाँ पे लिख लेना एफ आई। फिर क्या दिया हुआ है, एक्स आई आपको दिया हुआ है, सॉरी ये हमें निकालना है, और डी आई भी हमें निकालना है और इनका गुणनफल भी हमें निकालना है। तो देखो ये दोनों तो आप सेम प्रश्न में से देख के आप लिखोगे। फिर मैं क्या करूँगी, एक्स आई निकालूंगी। एक्स आई कैसे निकालूंगी, जो ये दोनों है सौ और डेढ़ सौ, इनको मैं क्या करूँगी, सौ यहाँ लिख देती हूँ सौ और डेढ़ सौ, ठीक है, इसको विभाजित करूँगी दो से। सौ और डेढ़ सौ कितना होता है, ढाई सौ, ठीक है, ढाई सौ बटे में दो, ढाई सौ का आधा कितना होता है, एक सौ पच्चीस, तो यहाँ आके आया एक सौ पच्चीस। फिर आता है डेढ़ सौ और दो सौ, डेढ़ सौ और दो सौ कितने होते हैं, ये हो गए साढ़े तीन सौ, है ना, डेढ़ सौ और दो सौ को आप जोड़ोगे और दो से विभाजित करोगे तो ये आ गया साढ़े तीन सौ बटे में दो। कितना आया? एक सौ पिचहत्तर आया आपका एक्स आई, ठीक है। इसी तरीके से दो सौ और ढाई सौ को जोड़ोगे, फिर ढाई सौ और तीन सौ को जोड़ के एक्स आई निकालोगे, तीन सौ, साढ़े तीन सौ को जोड़ के एक्स आई निकालोगे। तो ये मेरे पास एक्स आई आ गया। अगला काम क्या है मेरा? मुझे क्या निकालना है? कल्पित माध्य निकालना है ए। तो ये 225 मैंने कल्पित माध्य निकाल लिया क्योंकि जो बीच वाली जो टर्म है वो आपकी यही है, ठीक है। तो यहाँ से मैंने एक्स आई निकाल लिया। अगला मुझे क्या करना है? डी आई निकालना है। डी आई क्या होता है? एक्स आई में से मैं क्या माइनस कर दूँ जो मेरी कल्पित माध्य है, ठीक है। तो 125 में से मैं 225 घटा दूंगी तो आएगा माइनस सौ। देखो 225 में से 125 घटाओ 100 आएगा, 225 बड़ा है तो इसी का साइन आएगा, इस पर माइनस है तो माइनस आ जाएगा। इसी तरीके से आगे 175 में से 225 आपको माइनस करने हैं, एक सौ पचहत्तर माइनस दो सौ पच्चीस माइनस पचास। फिर 225 में से 225 घटाने हैं तो ज़ीरो, दो सौ पचहत्तर में से 225 घटाने हैं पचास। समझ में आ रहा है ना आपको कि मैं क्यों 225 लगा रही हूँ? क्योंकि इसको हमने मध्य कल्पित जो सॉरी कल्पित मध्य माना है तो इसको माइनस करना होता है इन सब में से एक एक बार, ठीक है, वही डी आई होता है। तो यहाँ पे ये मेरी जो डी आई है उसका मान आ गया। अब मुझे क्या करना है, एफ आई डी आई का गुना करना है मुझे, ठीक है। तो एफ आई क्या है, ये एफ आई है, इसको यहाँ लिख लेना बेटा एफ आई, ये एफ आई है और ये डी आई है। तो चार गुना में सौ कितना होता है, सौ को गुना करो चार से चार सौ और माइनस का साइन है तो माइनस लग जाएगा माइनस चार सौ। पाँच गुना में पचास कितना हो जाएगा, पचास पंजे ढाई सौ होता है, माइनस ढाई सौ क्योंकि यहाँ माइनस का साइन है। बारह को जीरो से करोगे तो जीरो, दो को करोगे पचास से पचास दूनी सौ, दो को करोगे सौ से सौ दूनी दो सौ, ठीक है। ये हो गया एफ आई डी आई. अब मैं क्या करूँगी, इनको जोड़ूंगी, जोड़ के इनको क्या आएगा, ऊपर क्या आ जाएगा आपका, ऊपर तो आ गया आपका 650 जो कि किस में है, माइनस में है। नीचे क्या आ गया, नीचे आपका 300 है। तो 650 में से 300 घटाओ क्योंकि माइनस है ना, तो मेरा बचा 350 ही बचेगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो गया, अब मैं क्या करूँगी, देखो यहाँ आपको क्या करना है, पहले बारंबारता का योग निकालो, ठीक है। इनको भी जोड़ दो, इनको जोड़ोगे आप तो आपका आएगा 25, इन सबको जोड़ोगे तो आएगा 25। अब मैं क्या करूँगी, कल्पित माध्य मेरा 225 था, ठीक है, तो मैं सूत्र में लगा दूंगी कल्पित माध्य 225 था, मेरा सूत्र होता है माध्य का, ए में मुझे क्या जोड़ना है, कल्पित माध्य में मुझे जोड़ना है ये और इसको विभाजित करना है इससे, ठीक है। तो कल्पित माध्य 225 है तो साढ़े तीन सौ को 25 से क्या कर दो, विभाजित कर दो। तो यहाँ इसको कट कट करोगे, 25 को साढ़े तीन सौ से काटोगे तो आएगा 14, ठीक है, 14 है ये, ये माइनस है, माइनस चौदह, दो सौ पच्चीस में से माइनस चौदह करोगे तो आएगा 211, जो कि हमारा माध्य है, ठीक है। तो ये देखो मैं आपको शुरू से दिखा देती हूँ, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन इस तरीके से आपको बनाना है और लिखना है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे प्रश्न नंबर दो पे। प्रश्न नंबर दो देखो क्या है, प्रश्न दो में आपको दिया हुआ है कि निम्न बंटन एक इलाके के बच्चों का दैनिक जेब भत्ता दर्शाता है। मतलब जो पॉकेट मनी जिसको आप बोलते हो कि आपको खर्चने के लिए घर वाले कितने पैसे देते हैं बच्चों को, तो उनका जो औसत है वो बारह रुपये निकला है। तो आपको यहाँ पे एक बारंबारता है एफ, ये आपको निकालनी है, ठीक है। तो देखो सबसे पहले ऐसे कितने बच्चे हैं जिनकी जो पॉकेट मनी है, जिनका जो जेब खर्चे ग्यारह से तेरह रुपये मिलते हैं, ऐसे सात बच्चे थे। छः बच्चे ऐसे हैं जिनको जेब खर्च के लिए तेरह से पंद्रह रुपये मिलते हैं। नौ बच्चे ऐसे हैं जिनको जेब खर्च पंद्रह से सत्रह रुपये मिलते हैं, ठीक है। तो ये पूरी सारणी है। इसमें आपकी वर्कशीट में एक मिस्टेक है, यहाँ पे ये थर्टी फाइव है बेटा, यहाँ ट्वेंटी फाइव आएगा, इसको आप ठीक कर लोगे, ठीक है। क्योंकि देखो सब में क्या है, दो दो का आपका गैप है, ये गलती से थर्टी फाइव लिखा हुआ है, इसको आपको ट्वेंटी फाइव कर लेना है। ये आपकी बुक का क्वेश्चन है। तो चलो अब इसको हल करते हैं। सबसे पहले मैं क्या बनाऊंगी, सारणी बनाऊंगी, ठीक है। ये देखो, ये मैं क्या करूंगी यहाँ पे, ये है दैनिक खर्च, तो ये और ये जो बारंबारता है ये आपको प्रश्न में दिया गया एज इट इज़ आपको उतारना है। मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है एक्स आई। एक्स आई कैसे निकालते हैं, ग्यारह जमा में तेरह, ग्यारह जमा में तेरह बटे में दो, ग्यारह और जमा में तेरह कितना होता है, चौबीस, चौबीस बटे में दो, तो चौबीस से काट दोगे दो, काट दोगे तो आपका आएगा बारह, तो मेरा एक्स आई आया कितना, बारह। उसके बाद तेरह से पंद्रह, तेरह से पंद्रह, इन दोनों को जोड़ो, विभाजित करो दो से, तेरह और पंद्रह होते हैं अट्ठाईस, अट्ठाईस बटे दो कितना हो गया चौदह, तो मेरा एक्स आई कितना आ गया चौदह, ठीक है। इसी तरीके से करना आपको पंद्रह से सत्रह, तो आपका आएगा बत्तीस, बत्तीस बटे दो सोलह। फिर ऐसे ही सत्रह से उन्नीस का निकालना है, उन्नीस से इक्कीस का, इक्कीस से तेईस का और तेईस से पच्चीस का। ये पच्चीस यहाँ पे लिखना आपको, पैंतीस नहीं लिखना, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका एक्स आई हो गया। एक्स आई निकालने के बाद मेरा दूसरा काम क्या है, डी आई निकालना, ठीक है। डी आई निकालना, डी आई कैसे निकालूंगी, जो मेरा एक्स आई है उसमें से मैं क्या माइनस कर दूंगी, जो मेरा कल्पित माध्य है, ठीक है। तो बारह में से मैं माइनस कर दूंगी अट्ठारह, यहाँ पे आठ लिखा हुआ है बेटा, इसको ठीक कर लेना, यहाँ पे आपको लिखना है एटीन, ठीक है। बाकी सब जगह ठीक है, बस एक शुरू में यहाँ मिस्टेक हो गई है, ये आप लिख लेना। ट्वेल्व में से एट माइनस करेंगे, सॉरी एटीन माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस सिक्स। उसके बाद चौदह में से अठारह माइनस करो माइनस चार, फिर सोलह में से अठारह माइनस करो माइनस दो, अठारह में से अठारह गए ज़ीरो, बीस में से अठारह माइनस करो दो, बाईस में से अठारह करेंगे चार, चौबीस में से अठारह माइनस करेंगे छः, ये हो गया। फिर फिर मैं क्या करूँगी, एफ आई डी आई निकालूंगी, मतलब जो बारंबारता है और जो डी आई है इनको गुना करूंगी। सात छः के कितना होता है, फोर्टी टू होता है आपका। मैं यहाँ पे माइनस का साइन है तो यहाँ मैंने माइनस लगा दिया। उसके बाद छः को चार से करना है, छः चौके कितना होता है चौबीस, साइन किसका आएगा माइनस का, क्योंकि यहाँ माइनस चार है, ठीक है। फिर नौ को क्या करूँगी, दो से नौ दूनी अट्ठारह माइनस अट्ठारह, तेरह को जीरो से करूँगी जीरो, एफ को अगर मैं दो से करूँगी तो कितना आएगा टू एफ। फिर है पाँच, पाँच को चार से करूँगी, पाँच चौके होता है बीस, और चार को मैं छः से करूँगी, चार छक्के होता है चौबीस। तो ये मेरा एफ आई डी आई भी निकल गया। अब मुझे क्या करना है, इनको जोड़ना है। क्या करूँगी मैं, इन सबको जोड़ के एफ आई डी आई को मैं जोड़ूंगी तो मेरा आएगा माइनस चालीस प्लस टू एफ। देखो कैसे आया, इन सबको जोड़ो, जो माइनस वाले उन पहले उनको एक साथ जोड़ो। ये आएगा फोर्टी टू, चौबीस ये आपका आएगा, आठ और दो ये चौरासी आपका आएगा, ठीक है, चौरासी आएगा, माइनस चौरासी हो गया। फिर आप ये जोड़ो पॉजिटिव वाले, टू एफ तो ऐड नहीं हो सकता इनके साथ, दो के साथ एफ, एफ को क्या जोड़ोगे तो दो प्लस एफ ही तो लिखोगे, है ना, तो इनके साथ आप जोड़ के इसको दो एफ ही लिखोगे अलग से, प्लस टू एफ कर देंगे हम। तो प्लस वाले ये हैं बीस और चौबीस होते हैं आपके चौवालीस, तो इसको माइनस करो ज़ीरो चालीस, चालीस आया, यहाँ पे एट्टी फोर बढ़ाया, फोर्टी फोर, एट्टी फोर बढ़ाया तो माइनस का साइन आ जाएगा, तो माइनस चालीस प्लस में टू एफ, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या जोड़ना है, ये आपको जोड़नी थी बारंबारता, तो बारंबारता जोड़ेंगे हम, इन सबको आप जोड़ोगे तो आपका आएगा फोर्टी फोर प्लस में साथ में ये एफ, ठीक है, चौवालीस प्लस एफ। अब देखो मैं सूत्र में रख दूंगी सबकी वैल्यू। कल्पित माध्य क्या है मेरा, कल्पित माध्य मैंने माना था अट्ठारह को, अट्ठारह को माना था, तो मेरा जो फॉर्मूला है, फॉर्मूले में ये क्या होगा, एक्स, ये एक्स माना मैं, इसको एक्स बार लिखना है, ये देखो मैं ठीक कर देती हूँ। तो एक्स बार है जो, एक्स बार किसके बराबर आ जाएगा, ए जो आपका कल्पित माध्य है, और यहाँ पे एफ आई डी आई बटे में जो बारंबारता का योग है। तो यहाँ पे आपको ये पहले से ही दिया हुआ है अठारह, देखो मैं आपको प्रश्न में दिखा देती हूँ, ये देखो प्रश्न में पहले से ही माध्य अठारह दिया हुआ है, ये तो ये वाला अठारह है जो प्रश्न में आपको दिया गया है, ठीक है, तो ये तो ये वाला अठारह है, और जो ये है ना, ये ये जो अठारह है ये कहाँ से आया, ये है हमारा कल्पित माध्य जो हमने माना था, ये भी अठारह ही था, दोनों बाई चांस सेम आ गई, ये मत सोचना दोनों में वही लिख दो कभी एग्जाम में, ध्यान रखना इस चीज़ का, ये अठारह ही दिया है और ये कल्पित माध्य भी मेरा अठारह है। अब मैं क्या करूँगी, ये जो एफ आई डी आई है ये मेरा कितना था, ये देखो ये कितना था, माइनस चालीस प्लस में दो एफ, और नीचे जो एफ आई है वो कितना था, चौवालीस प्लस एफ, ठीक है। अब इसको हम हल कर लेंगे, क्या करूँगी, इधर जो अठारह प्लस में इधर आके माइनस में हो जाएगा, अठारह माइनस अठारह कितना होता है, ज़ीरो, फिर माइनस चालीस प्लस टू एफ है यहाँ पे, और नीचे क्या है, चौवालीस प्लस एफ है, ये चौवालीस प्लस एफ इधर विभाजित में है, अगर ऊपर जाएगा तो गुना हो जाएगा, ज़ीरो के साथ गुना हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो ही हो जाएगा, तो मैंने यहाँ पे लिखा ज़ीरो, ये ऊपर जाके ज़ीरो हो गया, अब क्या बचा सिर्फ माइनस चालीस प्लस टू एफ। फिर मैं क्या करूँगी, यहाँ पे जो माइनस है ये चालीस है, ये माइनस में इधर आके हो जाएगा प्लस में, ये हो गया चालीस किसके बराबर हो गया, टू एफ के बराबर हो गया, तो यहाँ पे होगा चालीस बटे दो एफ के बराबर, तो यहाँ होगा जो बीस है मेरा एफ आ गया बीस, ठीक है, जो हमें निकालना था। तो ये हो गया आपका, ये मैं आपको दिखा देती हूँ, ये है आपका प्रश्न नंबर दो, ठीक है। तो ये दो प्रश्न आज आपको वर्कशीट में दिए गए थे। आई होप अच्छे से आपको दोनों प्रश्न समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है पूरी वर्कशीट में या क्वेश्चंस में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you and have a great day.